हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, आज के स्टूडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं gk के top 2100 plus most important question answer, जो कि आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जैसे SSC, railway, PSC, NDA, TET, CTET, police exams आदि के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का PDF फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो PDF डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 2 है, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो देखिए, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में लिच्छवियों के द्वारा स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 3 है, किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है? तो एशिया की रोशनी कहा जाता है भगवान गौतम बुद्ध को। क्वेश्चन नंबर 4 है, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए एक उम्मीदवार की न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 5 है, लेंस की पावर को किसमें मापा जाता है? तो लेंस की पावर को डायोप्टर में मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर 6 है, पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? तो देखिए, पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट एवरेस्ट। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है 8850 मीटर। क्वेश्चन नंबर 7 है, भारत के किस राज्य में पोलो खेल का प्रारंभ हुआ? तो भारत के मणिपुर राज्य में पोलो खेल का प्रारंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर 8 है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। तो हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व तक। क्वेश्चन नंबर 9 है, मूल कर्तव्यों को यानी फंडामेंटल ड्यूटीज का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो देखिए, मूल कर्तव्यों का उल्लेख जो है संविधान के अनुच्छेद 51 क में है, ठीक है। मूल कर्तव्यों का उल्लेख अनुच्छेद 51 क में है। क्वेश्चन नंबर 10 है, भारतीय संविधान के भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने का विचार रूस देश के संविधान से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 11 है, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है। तो पदार्थ की चतुर्थ अवस्था प्लाज्मा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, किस गति के कारण किस गति के कारण सी सौ पर बच्चा ऊपर और नीचे जाता है? तो सी सौ पर बच्चा जो है ऊपर और नीचे दोलनी गति के कारण जाता है। क्वेश्चन नंबर 13 है, कर्नाटक स्थित जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो जोग जलप्रपात जो है यह शरावती नदी पर स्थित है। जोग जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो यह कर्नाटक राज्य में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 14 है, किस ग्रह को सुबह का तारा या शाम के तारे के रूप में जाना जाता है? तो देखिए सुबह का तारा या शाम का तारा जो है शुक्र ग्रह को कहा जाता है, वीनस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, पदार्थ का परमाण्विक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? तो पदार्थ का परमाण्विक सिद्धांत सर्वप्रथम जॉन डाल्टन ने प्रस्तावित किया था। क्वेश्चन नंबर 16 है, हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? तो हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है ए वो ह्यूम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है? तो देखिए बांग्लादेश के साथ जो है भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है। क्वेश्चन नंबर 18 है, पिटरा ड्यूरा का आरंभ किसने किया? तो पिटरा ड्यूरा का आरंभ जो है जहांगीर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, वह कौन सा मूल तत्व है जो सभी जैविक यौगिक में उपस्थित होता है? तो वह मूल तत्व है कार्बन। कार्बन जो है सभी जैविक यौगिक में उपस्थित होता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, मेढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो देखिए मेढक के हृदय में 3 कक्ष होते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? तो भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना जो है आयरलैंड के संविधान पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, फाइलेरिया नामक रोग किस जीव के कारण होता है? तो फाइलेरिया नामक रोग जो है यह उचेरेरिया बैंक बैंक्रफ्टाई नामक जीव के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, ऐसे पौधे जिनके बीज के चारों ओर आवरण नहीं पाया जाता है, यहाँ पर बीज है, ठीक है, ऐसे पौधे जिनके बीज के चारों ओर आवरण नहीं पाया जाता है कहलाते हैं, तो वे कहलाते हैं अनावृत बीजी, ठीक है, जिम्नोस्पर्म कहलाते हैं वे पौधे जिनके बीज के चारों ओर, जिनके बीज के चारों ओर आवरण नहीं पाए जाते हैं। ने, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, निफ्टी किससे संबंधित है? तो निफ्टी जो है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज सूचकांक से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को पालतू बनाया था? तो देखिए मनुष्य ने सर्वप्रथम कुत्ता को पालतू बनाया था। क्वेश्चन नंबर 27 है, मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मानव का वैज्ञानिक नाम है होमोसेपियंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, वृक्ष मेढक या वृक्ष मंदुक के नाम से कौन जाना जाता है? तो वृक्ष मेढक या वृक्ष मंदुक के नाम से हाइला को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 29 है, जल गैस या भाप अंगार गैस किसका संयोजन है? तो जल गैस और या भाप अंगार गैस जो है यह एच टू और सी ओ का संयोजन है, ठीक है, यानी कि हाइड्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड का संयोजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, विश्व का सबसे व्यस्तम समुद्री रास्ता कौन सा है? तो विश्व का सबसे व्यस्तम समुद्री रास्ता उत्तरी अटलांटिक महासागर है। क्वेश्चन नंबर 31 है, करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? तो करीबा बांध जो है यह जैम्बेजी नदी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर 32 है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होती है। क्वेश्चन नंबर 33 है, महमूद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमण किया? तो महमूद गजनवी ने भारत पर कुल 17 बार आक्रमण किया था। क्वेश्चन नंबर 34 है, किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है? तो 21 जून 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। क्वेश्चन नंबर 35 है, किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? तो सबसे छोटा दिन होता है 22 दिसंबर को। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है और सबसे लंबा दिन होता है 21 जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मेरठ से प्रारंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर 37 है, बारदोली सत्याग्रह जो कि 1928 ईस्वी में हुआ था, का नेतृत्व किसने किया था? तो बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, वल्लभ भाई पटेल को वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी कुशल संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन के दौरान दी गई थी? तो देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि जो है बारदोली सत्याग्रह के दौरान दी गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय संगीत का जनक सामवेद को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 40 है, पार्थ सारथी सोम समिति किससे संबंधित है? तो पार्थ सारथी समिति जो है, पार्थ सारथी सोम समिति जो है यह गार से संबंधित है। गार का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल्स। ठीक है, तो पार्थ सारथी सोम समिति गार से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 41 है, किस बौद्ध ग्रंथ में 16 महाजनपदों का उल्लेख है? तो 16 महाजनपदों का उल्लेख अंगुत्तर निकाय में है। क्वेश्चन नंबर 44 है, चेदी वंश का राजा खारवेल किस क्षेत्र से संबंधित था? तो देखिए चेदी वंश का राजा खारवेल जो था वह कलिंग क्षेत्र से संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, मानव विकास रिपोर्ट किस संस्था द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो मानव विकास रिपोर्ट जो है यह यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित की जाती है। यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। ठीक है, तो यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जो है मानव विकास रिपोर्ट जारी किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 44 है, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम है। तो तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट को कोरोमंडल कहते हैं। ठीक है, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम है कोरोमंडल। क्वेश्चन नंबर 45 है, महावीर स्वामी का जन्म किस कुल में हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म ज्ञात्रिक कुल में हुआ था। और गौतम बुद्ध का जन्म किस कुल में हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म शाक्य कुल में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 47 है, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 48 है, जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाए तो यह किस बात का द्योतक है? तो देखिए, जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाता है तो आंधी तूफान आने की संभावना होती है। ठीक है, तो बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाने पर आंधी तूफान आने की संभावना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, सर्वाइवल ऑफ the fittest की अवधारणा की रचना किसने की थी? तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की अवधारणा जो है चार्ल्स डार्विन ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, भारत के राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो भारत के राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। क्वेश्चन नंबर 51 है, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया? तो भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे ईस्वी में गाया गया था। क्वेश्चन नंबर 52 है, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से संकलित है? तो देखिए, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम जो है यह आनंद मठ से संकलित है। क्वेश्चन नंबर 53 है, आनंद मठ के रचयिता कौन है? तो आनंद मठ के रचयिता हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है, आनंद मठ पुस्तक के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। क्वेश्चन नंबर 54 है, भारत के राष्ट्रीय गीत के गायन की अवधि है। तो भारत के राष्ट्रीय गीत को गाने में पैंसठ सेकेंड का समय लगता है। क्वेश्चन नंबर 55 है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन है? तो सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण हरे पौधे हैं। क्वेश्चन नंबर 56 है, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन जो कि उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, कहाँ हुआ था? तो प्रथम शिखर सम्मेलन, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में रियो डी जेनेरियो में हुआ था। रियो डी जेनेरियो सर कहाँ स्थित है? तो यह ब्राजील में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 57 है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष 5 जून को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 58 है, पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। क्वेश्चन नंबर 59 है, नेफ्रोलॉजी किससे संबंधित है? तो नेफ्रोलॉजी जो है यह वृक्क या गुर्दा या किडनी से संबंधित है। ठीक है, वृक्क या गुर्दा एक ही है। ठीक है, वृक्क या गुर्दा जो है, वृक्क को ही गुर्दा कहते हैं और इसे इंग्लिश में किडनी कहते हैं। तो नेफ्रोलॉजी जो है वृक्क या गुर्दा या किडनी से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 60 है, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो मानव शरीर में यूरिया का निर्माण यकृत में होता है, लीवर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, भक्त तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो भक्त तुकाराम जो थे ये मुगल सम्राट जहांगीर के समकालीन थे। क्वेश्चन नंबर 62 है, बारानी दीप नरेंद्र शंकर नरेंद्र शुष्का सम्राट लालमती किस फसल की किस्म है? तो ये सभी जो हैं बारानी दीप नरेंद्र शंकर नरेंद्र शुष्का सम्राट लालमती, ये सभी धान की फसल की किस्म है। क्वेश्चन नंबर 63 है, झारखंड में काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो झारखंड में काली मिट्टी राजमहल पहाड़ी प्रदेश में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 64 है, रेड डेटा बुक उन जातियों के बारे में जानकारी देती है जो जो संकटापन्न है, ठीक है, जो संकटापन्न जीव है उन्हें उनकी बारे में जानकारी रेड डेटा बुक में उल्लिखित होता है, ठीक है। रेड डेटा बुक जो है यानी कि रेड डेटा बुक में संकटापन्न जातियों के बारे में जानकारी दी हुई होती है। क्वेश्चन नंबर 65 है, एक्सोबायोलॉजी किससे संबंधित है? तो एक्सोबायोलॉजी जो है यह बाह्य अंतरिक्ष जीवन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 66 है, हाइड्रोजन के द्रव्यमान से ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात हमेशा होता है। तो हाइड्रोजन के द्रव्यमान से ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात हमेशा एक अनुपात आठ होता है। क्वेश्चन नंबर 67 है, किसे पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के रूप में जाना जाता है? तो पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के रूप में कोडईकनाल को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 63 है, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कोडईकनाल तमिलनाडु में जो कि स्थित है, किस पहाड़ी में स्थित है? तो देखिए प्रसिद्ध पर्यटक स्थल कोडईकनाल जो है यह पालनी पहाड़ी में स्थित है, पालनी पहाड़ी में, ठीक है। और कहाँ पर यह स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता गोस्वामी तुलसीदास हैं। गोस्वामी तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो गोस्वामी तुलसीदास सम्राट अकबर के समकालीन थे। क्वेश्चन नंबर 71 है, ए आई एक्स किस कंपनी का ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो ए आई एक्स जो है यह आई बी एम कंपनी का ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर 72 है, वालियार बांध केरल के कौन से जिले में है? तो वालियार बांध जो है यह पालक्काड जिले में स्थित है, केरल के पालक्काड जिले में वालियार बांध स्थित है। क्वेश्चन नंबर 73 है, मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं? तो मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन जो हैं ये सुंदरवन डेल्टा में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 है, डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो डॉपलर प्रभाव जो है यह ध्वनि से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 75 है, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? तो ऐसा डॉपलर प्रभाव के कारण होता है। पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा डॉपलर प्रभाव की घटना के कारण होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया? तो वह पहला भारतीय मंगल पांडे थे, शहीद मंगल पांडे, जिन्होंने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 77 है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। क्वेश्चन नंबर 78 है, बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस शहर से किया था? तो बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व लखनऊ शहर से किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, भारत में यारलुंग जंगपो नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए भारत में यारलुंग जंगपो नदी को ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 80 है, ओट्टम थुलल पारंपरिक नृत्य कला किस राज्य में प्रसिद्ध है? तो ओट्टम थुलल पारंपरिक नृत्य कला केरल राज्य में प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर 81 है, सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ मिलता है? तो सती प्रथा का पहला उल्लेख भानुगुप्त के एरन अभिलेख से मिलता है। क्वेश्चन नंबर 82 है, आधुनिक आवर्त सारणी में कौन समूह के तत्वों का बाहरी कोश पूर्ण होता है? बाहरी कोश यहाँ पर है, ठीक है, तो कौन से आवर्त आधुनिक आवर्त सारणी में कौन से समूह के तत्वों का बाहरी कोश पूर्ण होता है? तो वह पूर्ण होता है 18वें समूह का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, स्वामी दयानंद सरस्वती किस मिशन के संस्थापक थे? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जो थे ये आर्य समाज के संस्थापक थे। आर्य समाज की स्थापना इन्होंने कब की थी? 1875 ईस्वी में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84, भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः किससे प्राप्त होती है? तो भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर 85 है, शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ स्थित है? तो शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 86 है, एक वयस्क मनुष्य के शरीर में अस्थियों या हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो एक वयस्क मनुष्य के शरीर में अस्थियों या हड्डियों की संख्या 206 होती है। क्वेश्चन नंबर 87 है, नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? तो नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग 300 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है। तो देखिए भारत भारत के राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। क्वेश्चन नंबर 89 है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या है? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग गहरा नीला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तिलियां हैं? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कुल 24 तिलियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो देखिए स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन पिंगली वेंकैया ने तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, भारतीय संविधान सभा ने भा, भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अंगीकार किया था? तो भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को 22 जुलाई 1947 को अंगीकार किया था। क्वेश्चन नंबर 93 है, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य ग्रहण जो है जब सूर्य और पृथ्वी के जब सूर्य और जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य ग्रहण होता है, ठीक है। सूर्य ग्रहण कब होता है? जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य पूर्ण सूर्य ग्रहण हमेशा होता है। तो पूर्ण सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या के दिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, क्वेश्चन नंबर 95 है, चंद्र ग्रहण कब होता है? तो देखिए चंद्र ग्रहण जो है, चंद्र ग्रहण जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण होता है, ठीक है। चंद्र ग्रहण जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तब चंद्र ग्रहण होता है। चंद्र ग्रहण हमेशा होता है, तो चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा की रात्रि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, सीजर कप किस खेल से संबंधित है? तो सीजर कप जो है यह फुटबॉल खेल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 98 है, 90 ईस्ट रिज कहाँ पर स्थित है? तो 90 ईस्ट रिज जो है यह हिंद महासागर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 99 है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना किन शब्दों से शुरू होती है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना हम भारत के लोग शब्दों से शुरू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज है, स्टेपीज है जो कि कान में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 101 है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर है, फीमर जो कि जांघ, जांघ की हड्डी है, ठीक है, फीमर जांघ में पाई जाती है, यह मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है, ठीक है, फीमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संघ में नए राज्यों की स्वीकृति कौन देता है? तो भारतीय संघ में नए राज्य, नए राज्यों के प्रवेश की स्वीकृति संसद देता है, ठीक है।